हेलो दोस्तों दोस्तों आपका अमारी यूटूब चेनल में स्वागत है दोस्तों हम विसर्ग संदी पढ़ रहेते और इसका पहले का वीडियो जो अगर आपने नहीं देखा है जिसके अंतरगर दोस्तों हमने सत्व संदी को अच्छी तरह से समझाया है तो वेडियो दोस्तों आप हमारी डिस्क्रिप्शन बोक्स में दीवी लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं या फिर हमारी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं आज दोस्तों हम विसर्ग संदी का दूसरा पार्ट उत्व संदी को समझाने वाले हैं तो देखे दोस्तों उत्व संदी को समझने का एक बेहत आसान तरिका यही है कि आपको सब्द के अंदर अर्थार्थ पद्द के अंदर ओ और यह अउग्रे वाला ए साथ में लिखेवे मिलेंगे इसके अलबा ओ केवल साथ में ऐ ओ केवल अकेला हो सकता है जिसे यहां उधान तो दियां रखना दोस्तों या तो आपको ओ और साथ में यह अउग्रे वाला चिंट साथ में दिखाए देगा यह दोस्तों आपको स्वर्चंदी के भाग पुछवरूप संदी के अंदर भी दिखाए दे सकता है लेकिन इन दोनों में भेद आपको केसे करना है वो भी हम बताएंगे, साथ में देखिए दोस्तों दूसरा उदान मनोहर, मनोहर में यहां पर ओ आपको साथ में दिखाए दे रहा है, नेके साथ में ओ जुड़ा हुआ है, तो इस तरह के पद या सब्द आपको दिखाए देना, तो आप समझ जाना कौन सी संदी है, विसर्ग संदी, दोस्तों हम इनको अच्छी तरह से खोल कर भी वताएंगे, और हमारे एक्जाम में जो महत्वपूर्ण है, हम उतना ही समझेंगे, तो हमारे लिए बेतर होगा, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर बहुत सारे सुत्तर काम करते हैं, संस करते हैं, और इतना डीप में हमें नहीं दोस्तों जैसे उदान देखिए, कोड अपी, इसको ही हम देख लेते हैं, अगर हम इसका संदी विच्छेत करें, तो ऐसे बनता है कय प्लस अपी, अब दोस्तों इसको अगर आप ध्यान से देखो, तो यहां कय के साथ में एच छिपा हुआ है, और इतनी बारी किया दोस्त साथ में विसर्ग हो, फिर आगे देखिए, दोस्तों दूसरे पद में, मतलब संदी का जो दूसरा पार इसमें देखिए, यहां पर भी ए है, इसका मतलब हम कह सकते हैं कि ए, फिर विसर्ग और फिर ए, एसा साथ में आ जाए, तो कौन सी संदी होगी, उत्वसंदी, यहां साथ में ओकी मातरा है, और यह अउग्रवाला ए, एसा जब आपको दिखाई दे, तो आप समझाना कौन सी संदी होगी, उत्वसंदी, दोस्तों पूर्वर रूप संदी के अंदर जो स्वसंदी का भागता, उसके अंदर भी ऐसा ही है, लेकिन यह आपको पहचान रखनी है कि अगर विसर्ग संदी होगी, तो इधर भी होगा, इधर भी होगा और बीच में विसर्ग होगा, यह विसर्ग संदी की पहचान होगी, अब देखिए दोस्तों, यह कोड़ पी किस परकार बना है, इसमें संस्कित के सुत्र किस परकार लागू हुए हैं, तो एक बार वो भी हम आपको बता देते हैं वैसे दोस्तों वह आपके लिए इतना इंपोर्टेंट नहीं है फिर भी हम आपको बता देते हैं तो देखिए दोस्तों इसके अंदर एक सुत्र काम करता है जिसे बोलते हैं अतरोर प्लूताद प्लूते ये किस प्रकार काम करता है तो देखिए यहां जिसे कोड़ अपी का संदीव इच्छेद हम करते हैं तो होता है दोस्तो कस प्लस अपी, अब यहां पर जो सै ना सै, यह यहां पर रू के अंदर बदल गया, देखिए, कस जो यहां पर था, वै करू हो गया, और अपी का अपी यहां पर हो गया, तो यहां पर एक सुत् सुतर के कारण ये से ना ये रू के अंदर बदल गया है वैसे दोस्तों आपको इतना याद नहीं रखना है लेकिन हम आपको इसे ही बता रहे हैं फिर आगे देखे दोस्तों जो कह है ये कह कह वापस आ गया और यहां पर जो रू है वै यहां पर उ के अंदर बदल गया है जो सुत्र के कारण रू यहां पे उ के अंदर बदल गया है आपको इतना डीप में याद नहीं रखना है किवल यह समझाने के लिए बताए जा रहा है फिर आगे देखें दोस्तो इस कह के अंदर आपको पता है ए छुपा हुआ है कह के अंदर क्या छुपावा है ए और ए के बाद में क्या उ दोस्तों आपने सुवर संदी पड़ी होगी गुन संदी उसके अंदर आपने देखा होगा जब ए के बाद में उ आए तो उसका उ हो जाता है तो यहां इस कह में से हम ए को हटाते हैं तो यहां पर हम लगा सकते हैं हैलन्त करके नीचे और इसके अंदर जो ए छुपावा था वै इस उसे मिलकर ओ बन गया फिर दोस्तों यह अपी का अपी ऐसा का ऐसा आ गया अब यहां पर देखिए अब अगर आप इस पद को इस चंदी विश्यद को देखो तो आपको पूर्वर रूप संदी जो स्वर संदी का भाग था वो आपको दिखाए देगा क्योंकि उसके अंदर यही था कि पहले वाले पद में O फिर आगे वाले में A और यह A जो है वह अउगर में बदल जाता है तो आगे चल कर दोस्तों यही होगा यह कह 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 एसा का इसा ही आगया O का O इसा का इसा आगया लेकिन जो यह A है यह अउगरव वाले A में बदल जाता है इसे बोलते हैं दोस्तों अउगरव वाला A और P का P इसा आगया इस तरह दोस्तों इस पद को मिलाने पर बनता है कोड डपी तो इस परकार यह एक पद या संदी विचेद जो था इस परकार बना हुआ है आपको दोस्तों यह ट्रिक याद रखनी है कि अगर हम संदी विचेद करें और आगे की तरह भी ए बीच में विसर्ग फिर ए हो तो कौन सी संदी होगी उत्वसंदी आगे ऐसे भी और उदारन आप देख सकते हो जैसे रामो अवदत इसमें होगा रामय प्लस अवदत इसी तरह रामो आयम में रामय प्लस आयम इस तरह दोस्तों आप इसका संदी विच्छेद कर सकते हो अब हम मुद्व संदी का जो दूसरा वाग है ओ वो किस परकार आता है उसको भी समझते हैं कि सब्द के अंदर पद के अंदर ओ किस तरह मिलेगा आपको तो देखें दोस्तों ओ में क्या होगा दोस्तों विसर्ग और गुण दोनों साथ में समाइट होंगे मतलब विसर्ग संदी और गुर्ण संदी दोनों साथ में समाइच होगी वो हम देखते हैं जैसे एक उदर्ण हम लेते हैं दोस्तों मनो हैर है तो इसका अगर संदी विच्चेत करें तो होता है मना पलस है हरे अब यह किस प्रकार बना है तो इसको भी हम खोल कर देक लेते हैं तो इसके लिए दोस्तो इक सुत्र शुत्र काम करता है हसिसचे कौन सा हसिसचे इतना आपको याद नहीं रखना है लेकिन हमेसे यह आपको बता रहे हैं तो दोस्तो इसका संदी विच्छेद करने पर होता है मनाय प्लस हरै इस तरह यहां पर जो यह विसरग है यह बदल गया सह के अंदर मनाय सह प्लस हरै अब यहां पर भी दोस्तो वही सुतर काम करता है सस जू सोरू और उसी सुतर के कार्ण ये सेना ये रूप के अंदर बदल गया और बाद में हस परतियार हो हस परतियार का है यहां पर दोस्तो देखिए हस परत्यार हो तो ये रू उ के अंदर बदल जाता है ये रू किसके अंदर बदल जाता है उ के अंदर ये वाला रू तो इस तरह दोस्तों बदल गया यहां पर जो ये मैं नै नै के अंदर आ चुपावा था उसको हमने यहां पर बार निकाला है और यहां पर हमने हलंत लगा दिया है तो यह वो गया दोस्तों मनै, ए, उ, और हरे अब इस तरह दोस्तों यहां पर भी आप देख सकते हो गुंड संदी हो रही है ए के बाद में उ आ रहा है ए के बाद में उ आ रहा है तो यह दोनों संयोग होकर ओ बन जाएगा इस तरह यह बदल गया मनाए ओ प्लस हरे अब इनको हम जोड़ते हैं तो बन जाता है दोस्तो मनो हरे इस तरह यह सब्द बना है इसी तरह आप और भी उदार्ण देख सकते हो जिसे यसोडा, इसमें हो गया purple दोस्तो यसस प्लस दा और भी आप दोस्तों बहुत सारे उदारण अगर हल करते हो तो यह आपके लिए और अच्छी तरह से किलियर होती जाएगी आगे उदारण देखे दोस्तों नमो नमय तो इसमें भी हो जाएगा नमस प्लस नमय आप इसका संदी विचेद करके देख सकते हो ठीक है दोस्तों इसके अंदर क्या था विसर्ग और गुण दोनों साथ में समाई थे गुण किस प्रकार था वो भी हमने आपको समझाया है दोस्तों विसर्ग संदी जो हमने अच्छी तरह से समझ ली है इसके कुछ उदारण जो आप हल कर जीए अर्ये चात्रोडयम शिनो भवत्ती पुन्रा रमत्ते फेरूरोती उड़ है तो यह जो आपको यह पत दिये जा रहे हैं इनका संदी विशेद करके आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखे और आपको कितना समझ में आया है दोस्तों ये भी हमें बताईए दोस्तों गर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक भी कीजिए और हो सके उतना ज़्यादा सी ज़्यादा अपने दोस्तों के पास सेर भी कीजिए दन्यवाद दोस्तों